हलो गाईज फिर से एक नया रेसिपी लाएं दोस्तों आज बनाएंगे चिकन करी बहुत आसान और सिंपल ट्रीक है आपको दिखा देते हैं सबसे पहले हमारा फ्रेसर कूकर चलिगा दोस्तों प्रेसर कूकर में 200 ml सरसुका अल डालेंगे एक किलो चिकन करी बनाएंगे बहु आसान और सिंपल ट्रीक है आप भी ट्राई कर सकते हो सबसे पहले तेल गरम होने के भागा खड़ा मसाला डाल दिया सुके बाद हरी मिर्ची का तड़का मार दिया दोस्तों ये देख सकते हो, बहुत ही सिंपल और आसान ठीक है, आप भी इस तरीके से बना सकते हो, दूसरी तरब हम चिकन को अच्छे से वास करके, इसमें मसाला करके, मैगनेट करके, हल्दी, मिर्ची, नमक, और ये रहा हमारे दो पैकेट चिकन मसाला के, और धनिया जीरा डालके इस डाले जारे हैं, तो इसको अच्छे से मिक्सिवेल कर देते हैं, और अच्छे से पका लेते हैं, दोस्तों, दूसरी तरब देख सकते हो, इसमें कुछ नहीं डालना है, और मसाले डालके इसको थोड़ी देर पकाना, और दूसरी तरब हमारा प्याज का मसाला तयार हो रहा ह यह देख सकते हो बहुत सिंपल और आसान तरीका है आप भी इस ट्रिक से बना सकते हो यह देख सकते हो अब हमारा चिकन में सौप्टनेस आगी है अब जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाला जाएगा और टमाटर हमने जो बारिक रैफली चौप कर रखें वो डालेंगे दोस्तो आप डिख सकते हो अब चिकन इसमें पल्टी मार देख सकते हो चिकन बहुत सांदार और लजी साथ के साथ तैयार हो रहा देख लीजेए आप अप इस ट्रिक से चिकन आसान तरीके से बना सकते हो और सिम्पल तरीका है तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए मिक्सिवैल चाहते हो तो हलका गरम पानी डाल सकते हो दोस्तों देख सकते हो बहुत सानदार और आसान ट्रीक है अब इसमें दो सीटी लगाएंगे और उसके बाद चिकन को पल्टी मारेंगे यह देख सकते हो हमारा चिकन करी बहुत सिंपल आसान तरीके से रेडी हो चुका है देख सकते हो चिकन के पीसिस लेकपीस बहुत सांदर तरीके से पक चुका है अब आपको दिखाएंगे हमने किस तरीके से दम लगा के चिकन करी आज का special recipe तयार कर चिका है और आप इस recipe को ज़्यादा से ज़्यादा share जरूर करेगा इसी के साथ राजबोरा का आप लोगों को प्यार भरा नमस्कार धन्यवाद